सभी आधरनिये मुख्यमंत्री गाण, केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, गवरनर्स, लेटेन गवरनर्स, आप सब को नवश्कार, अनलॉक वन को दो सब्ता हो रहे हैं, इस दवरान जो अनुभव आये हैं, उसकी समिक्षा, उन पर चर्चा, हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती है, आज की इस चर्चा में मुझे भी आपसे काफी कुछ जानने का अवसर मिलेगा, ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का अवसर मिलेगा, आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स, आपके सुझाव, देश को आगे की रणरिक्ति बनाने में अवस्च्य मदद करेंगी, साथ यो किसी भी संकर से निपटने के लिए ताइमिंग का बहुत महत्पव होता है, सही समय पर लिये गए फैसलों ने देश में कोरोना संकरमन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है, बविश में जब कभी भारत की कोरोना के खिलाब लड़ाई का अध्यान होगा, तो ये दोर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दोरान हमने साथ मिलकर के काम किया, कोपरेटिव फर्डरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्थुत किया, साथियों जब करोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का विशव भी नहीं बना था, तब भारत ने इससे निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिये थी, हमने एक-एक भारतिय की जिन्दगी को बचाने के लिए दिन रात महनत की है, बीते हप्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिय भाई भेन विदेश से अपने वतन वापिस लोटे हैं, बीते हप्तों में लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं, रेल रोड एर सी सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंक्या होने के बावजूद भारत में कोरोना संक्रमन उस जैसा विनाज़कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की हैं दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हेल्थ के जानकार लोगडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुशाचन की आज भारी चर्चा हो रही है आज भारत में रिकवरी रेट पचांस पतितत से उपर चला गया है आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्य हो रही है अब अनेक राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं कि भारत कोरोना के इस सग्गट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है अपनी अर्थववस्ता को तेजी से सम्हाल सकता है साथियों बीते दो हपते के अनलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबक ये भी दिया है कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें सारे दिशान दिर्दोशों को मानते रहे तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवारिय है आवशक है बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कल्पना करना भी सही नहीं है ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाक है उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी इसलिए दोगज की दुरी का हमारा मंत्र हो दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए खुद की सुरक्षा के लिए परिवार की सुरक्षा के लिए विशेशकर गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है अब तक लगभग सारे आफिसेश खुल चुके हैं प्राइवेट सेक्टर में भी लोग आफिस जाने लगे हैं बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है तो इस सारे उपाय ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे थोड़ी सी भी लापरवाई थोड़ी सी भी डिलाई अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा और इतने दिनों की जो तपस्या है उस पर पानी फिर जाएगा हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोक पाएंगे उसका बढ़ना जितना रोंग पाएंगे उतना ही हमारी अर्थववस्ता खुलेगी हमारे दपतर खुलेंगे मार्केट खुलेंगे ट्रांसपोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे साथियों आने वाले दिनों में अलग अलग राज्यों में एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा उससे मिले अनुभव दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से हमारी अर्थेववस्ता में ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था वो अब बढ़ना शुरू हुआ है इस साल मई में फर्टिलाइजर की सेल बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है इस बार खरीब की बुगाई बीते साल की अपेक्षा करीब बारा तेरा परसंट जादा हुई है टू विलर्स का प्रोडक्षन लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब करीब सत्तर प्रतिशक तक पहुच चुका है रिटेल में डिजिटल पेमेंट भी लॉकडाउन से पहले के स्तिती में पहुच चुका है इतना ही नहीं माई में टोल करेक्शन में बड़ोत्री होना एकनोमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है लगातार तीन महिने तक एक्टिविट में कमी के बात जूर में एक्टिविटी फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरियड में पहुँच गया है यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोचाहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं साथियों आप पैसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और MSMEs का हिस्सा बहुत बड़ा है आत्मन दिर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टर्स के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं MSMEs को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं समय बद्द तरीके से MSMEs को बैंक से क्रेडिट दिलाने का प्रयास हो रहा है सो करोड रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्योगों को 20% अतिरिक क्रेडिट के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्योगों को तेजी से क्रेडिट मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे लोगों को रोजगार दे पाएंगे सात्यों हमारे यहां जो smaller factors हैं उन्हें guidance की hand holding की बड़ी ज़रुत है मुझे पता है आपके नेत्रुतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है ट्रेड और इंडस्री अपनी पुरानी रप्तार पकड़ सकें इसके लिए value change पर भी हमें मिलकर काम करना होगा राज्यों में जहां कहीं पी specific economic activity points हैं वहाँ 2400 घंटे काम हो सामानों की loading, unloading तेजी से हो एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्कत ना हो तो economic activity और तेजी से बढ़ेगी साध्यों किसान के उत्पात की marketing के खेतर में हाल में जो reforms किये गए हैं उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा इससे किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण स्टोरेज के अभाव के कारण उनको जो नुक्सान होता था उसे भी हम कम पर कर पाएंगे जब किसान की आय बढ़ेगी तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्थिववस्ता की गती भी बढ़ेगी विशेशत तोर पर नौर्थ इस और हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होटिकल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं और उर्गिनिक प्रोडक्स हो बाम्बू प्रोडक्स हो दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो उनके लिए नए मारकेट का द्वार खुलने वाला है लोकल प्रोडक के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीति की गोष्णा की गई है उसका भी लाफ हर राज्य को होगा इसके है कि हम हर ब्लॉक हर जीले में ऐसे प्रोडॉक्स की पहचान करें जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोडॉक्ट हम देश और दुनिया के बाइजार में उतार सकते हैं साथ्यों बीते दिनों आत्म निर्भर्द भारत अभियान के तहट जितनी भी गोच्णाय की गई हैं वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाब हैं जो तयारिया हैं वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुख हूँ और मुझे पक्का विश्वास है कि अनुभव के अधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी मैं ग्रहमंत्रीजी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करे कि बहुत कि अनुप के अनुप कर दो चाहिए प्राहँ अनुप कर दो बाते है कि अनुप कर दो खांग है